यदि आप भी मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि मैथ में आपका 100 में 100 आए, तो आपके इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए जो 50% अर्थात कि 50 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे, इस 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न के लिए हम लोग मात्र टारगेट निर्धारित किए हैं कि 15 वीडियो क्लास। इस 15 वीडियो क्लास को जो छात्र छात्राएं देखकर जाएंगे उनका मैथ में ऑब्जेक्टिव में 50 में 50 सही होगा और वो भी एग्जाम में वो एक घंटा से भी कम समय में सभी प्रश्न ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर लेंगे। तो इसी सीरीज की शुरुआत हम लोग किए हैं और इस क्रम में अगर आप पीछे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखे होंगे तो आपको मालूम होगा मैं रियल नंबर से महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो कि मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में पूछे जा सकते हैं उसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं। आज आपके दूसरे चैप्टर का वीडियो क्लास हो गया, 15 क्लासेज इसमें आएंगे, 15 क्लास में 15 चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। और ये जो छात्र छात्राएं 15 ये क्लास देखकर जाएंगे एग्जाम देने, आपका मैं दावा के साथ कह रहा हूं कि मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आने जा रहा है, क्योंकि हर एक टाइप का प्रश्न मैं आपको करा दे रहा हूं। और देखिए ओरिजिनल फीलिंग लाने के लिए, ताकि आप एग्जाम में जाएं तो हूबहू प्रश्न मैच करें, इसके लिए मैं देखिए यहां पे मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में जिस रूप में प्रश्न पत्र आएगा इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में, उसी रूप में हम लोग प्रश्न को लेकर समझ रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं दूसरा चैप्टर। आप भी पेन कॉपी लेकर तैयार हो जाइए, ये वीडियो क्लास है, आप कभी भी क्लास को देख सकते हैं और ध्यान से एक एक प्रश्न को समझिएगा और खुद से बनाने का प्रयास कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में उत्तर देते चलिएगा। चलिए यहाँ पे आगे इंस्ट्रक्शन है, एग्जाम में जाएंगे ऐसे ही आपको सेम इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा। पिछले चैप्टर का कोई भी क्लास आपका छूटा होगा तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, या चैनल सब्सक्राइब करके आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख लीजिएगा, मैं class 10th objective 2024 के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। 15 क्लास में कह रहा हूं आपको देख कर जाना है, इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएगा मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में। आज जो है सिर्फ आपके चैप्टर 2 अर्थात कि Polynomial बहुपद से ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा करेंगे और इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में प्रश्न तैयार किया गया है। अब ध्यान से उत्तर देंगे और जिस प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा उसको ध्यान से समझिएगा। पेन कॉपी लेकर मोबाइल को फुल स्क्रीन मोड में करके क्लास को देखेंगे। कह रहा है पहला प्रश्न, किसी द्विघात बहुपद इतना के शून्यक अल्फा बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा, तो आप जानते हैं द्विघात बहुपद के अगर शून्यक अल्फा बीटा हो और अल्फा प्लस बीटा मतलब सर शून्यक का योगफल पूछे तो शून्यक का योगफल कितना होता है, कहिएगा सर माइनस बी बटा ए। बारीकी से सीखेंगे, माइनस तो अपना फार्मूला का है उसी तरह रह जाएगा। बी क्या होता है सर, तो जो एक्स के पहले हो अर्थात कि जो एक्स का गुणांक हो कितना है, अगर आप कह रहे हैं 7 है तो आप समझिए आप गलती कर देंगे प्रश्न को। यहां पे देखिए 7 नहीं है सर, माइनस सात है, क्योंकि द्विघात बहुपद का व्यापक रूप a x square plus b x plus c का रूप का होता है। इसी से हम लोग तुलना करते हैं तो जो कांस्टेंट है वो सी हो गया, जो एक्स के पहले वो बी, लेकिन प्लस में यहाँ पे माइनस में तो ये माइनस फार्मूला का और ये माइनस सात, और ये देखिए तो जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है कितना है, 6 है।
माइनस माइनस प्लस सात बटा में छह, सात बटा में छह। जो भी विद्यार्थी ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं आपका उत्तर बिल्कुल सही है। हर एक टाइप का प्रश्न मैं करा दे रहा हूं, ध्यान से अंत तक देख लीजिए। आपका इसके पिछले चैप्टर आप अगर देख लिए होंगे तो आपका रियल नंबर का खेल खत्म। आज का चैप्टर देख लेंगे Polynomial का खेल खत्म। इसी तरह आप शेष तेरह और वीडियो क्लास आएगा मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में, इससे बाहर कोई ऑब्जेक्टिव प्रश्न नहीं आएंगे। अब दूसरा नंबर प्रश्न देखिए काफी शानदार है। कह रहे हैं आपसे कि यदि बहुपद इतना के शून्यक बराबर परंतु विपरीत चिन्ह के हो तब ए बराबर। अब देखिए इसके शून्यक बराबर है, द्विघात बहुपद है, लेकिन बराबर है उसके साथ विपरीत चिन्ह के हैं, ये ध्यान से समझेंगे। तो ए बराबर अर्थात कि एक शून्यक अल्फा है तो एक माइनस अल्फा, ये क्लियर है, बीटा नहीं है। देखिए क्या कर रहा है, बराबर है लेकिन ऋणात्मक चिन्ह अर्थात कि विपरीत चिन्ह के साथ है। अगर एक बीटा है सर तो एक माइनस बीटा है, क्लियर आपको समझना है। अब दोनों शून्य का योगफल अगर हम लोग निकालें तो शून्य का योगफल क्या होता है, alpha plus beta minus B बटा ए। लेकिन इसमें कह रहा है कि एक अल्फा है तो दूसरा माइनस अल्फा है। देखिए प्रश्न में लिखा है equal but of opposite sign, बराबर कितना हो जाएगा माइनस बी, तो जो एक्स का गुणांक है कितना है ए है, और ए तो जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है देखिए कितना है, कुछ नहीं है मतलब कितना है एक है, ध्यान से समझना है। प्लस अल यहाँ पे अल्फा और यहाँ पे देखेंगे मैं एक बार और लिख दे रहा हूं माइनस अल्फा बराबर माइनस ए या जीरो बराबर माइनस ए या ए बराबर जीरो, तो ये कितना हो गया जीरो, तो दूसरे का सही उत्तर क्या हो जाएगा ऑप्शन सी। बारीकी से समझेंगे, एग्जाम में सीधे सीधे प्रश्न टकराएगा, काफी तमाम टाइप के प्रश्न मैं करा दे रहा हूं, बस अंत तक क्लास को देखते रहिएगा और आंसर देते चलिएगा। तीसरा नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन द्विघात बहुपद है जिसके शून्यक जीरो और पांच है। अब जैसे ही कहे कि कौन द्विघात बहुपद है जिसके शून्यक जीरो और पांच है, तो एक तो तरीका कहता है कि सबका आंसर यहां पे निकालिए, लेकिन दूसरा बउआ टाइप फार्मूला क्या कहता है, आप जानते हैं कि द्विघात बहुपद के शून्यक दिया रहे और द्विघात बहुपद हमें निकालना हो क्वाड्रेटिक Polynomial, तो हम लोग कौन सा फार्मूला लगाते हैं, अगर आपको मालूम होगा तो जल्दी से कमेंट में बता देंगे। जो भी प्रश्न पूछा जाए उसका आंसर देने का प्रयास करेंगे। तो फार्मूला है sir x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta. अब देखिए एक्स स्क्वायर उसी तरह है, अल्फा प्लस बीटा तो शून्य के यहाँ पे दिया है, एक जीरो है एक पांच है, तो एक अल्फा है एक बीटा है, इसको जोड़ दीजिए एक्स प्लस जीरो इंटू पांच। यहां पे ध्यान से देखेंगे तो एक्स स्क्वायर और पांच में एक्स से गुना होगा पांच x plus zero, x square minus पांच एक्स के शून्यक जीरो और पांच होंगे। Option B is the right answer of question number three. चलिए काफी बारीकी से मैं आपको आने का प्रयास कर रहा हूं, इससे आसान तरीका कुछ भी नहीं होता है। अब तीसरा नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या आ गया, ऑप्शन बी। ध्यान से आपने देख लिया। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न चौथा नंबर आपके स्क्रीन पे ए रहा। कह रहा है प्रश्न आपसे कि two x square plus five x minus बारह बराबर जीरो के मूल हैं।
अब इसका मूल बताना है, मतलब कि शून्यक बताना है। तो एक तो तरीका है कि फिर ये सभी मान रख के चेक करेंगे, इसका मान अगर जीरो कर दे रहा है तो ये मूल होगा। दूसरा तरीका कि सीधे सीधे इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए सॉल्व करेंगे तो आप जानते हैं बारह से दो में गुना करते हैं कितना हो जाएगा चौबीस, और चौबीस को ऐसे तोड़ते हैं दो से बारह, दो से छह, दो से तीन। अब इसको इस रूप में लिखना है कि यहाँ पे जोड़ने घटाने पे पांच आए और गुना भाग करने पे कितना आ जाए आपका चौबीस। तो देखिए यहाँ पे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ में से तीन घटा लेंगे पांच आ जाएगा और आठ तीन का चौबीस भी आ जाएगा। तो ऐसे तोड़कर निकाल लीजिए, जल्दी से बताएंगे क्या उत्तर आ रहा है आपका। दो एक्स स्क्वायर इसको लिख सकते हैं और प्लस में आठ एक्स और माइनस में थ्री एक्स, आठ में से तीन जाएगा पांच और आठ तीन का चौबीस, यहाँ पे माइनस है, बिल्कुल सही हमारा आ रहा है यहाँ पे, और माइनस बारह उसी तरह रहेगा बराबर जीरो। यहाँ पे सर दो एक्स हम कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस चार हो जाएगा, माइनस तीन कॉमन लेंगे तो एक्स और माइनस माइनस प्लस चार कर देगा यहाँ पे बराबर जीरो। अब आप जानते हैं एक बाहर वाला एक भीतर वाला ऐसे लेते हैं तो एक्स प्लस चार दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो। मोबाइल के एक स्क्रीन पे मुझे लिखना होता है इसलिए मैं ऐसे लिख रहा हूं, ध्यान से आपको मोबाइल को फुल स्क्रीन मोड में करके एक एक चीज को बारीकी से समझना है। एक्स प्लस चार बराबर जीरो या दो एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो। जल्दी से बताएंगे आपका उत्तर क्या रहा है। कभी भी आप क्लास को देखें, इसीलिए वीडियो क्लास तैयार किया जा रहा है ताकि आसानी से आप प्रश्न को बार बार रोक रोक कर देखकर समझे और उत्तर दें, ताकि आपको लगे कि आप प्रश्न सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, क्योंकि इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आने जा रहा है। इस सीरीज का यही उद्देश्य है कि आपके पास पंद्रह ऐसा वीडियो क्लास का प्लेलिस्ट हो जो आप एग्जाम के समय देख कर जाए तो सीधे सीधे प्रश्न टकराए। तो एक्स का दो मान हमने निकाला, यही मूल हो गया माइनस चार तीन बट्टा में दो। अब ऑप्शन से मैच करेंगे कौन दिया है सर, तो माइनस चार, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर प्रश्न का। चलिए काफी शानदार, उम्मीद कर रहा हूं इस प्रश्न को आप सीख रहे होंगे। अब देखिए पांच नंबर प्रश्न आपके अभ्यास के लिए है। ऐसा प्रश्न मैं अभी पहले आपको सिखा रहा था कि एक द्विघात बहुपद के शून्यक का योग तथा गुणनफल इतना है तो बहुपद। तो कहिएगा सर अभी आपने फार्मूला एक लिखा है कि एक द्विघात बहुपद के शून्यक दिया है तो x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta कर देंगे, हमारा द्विघात बहुपद निकल जाएगा। बिल्कुल आप समझदार हो चुके हैं। अब देखिए एक्स स्क्वायर तो अपना उसी तरह रहेगा, अल्फा प्लस बीटा तो शून्यक का योग सीधे सीधे दे दिया माइनस तीन, तो माइनस तीन रख देंगे, एक्स तो एक्स है, अल्फा इंटू बीटा मतलब सर दो दे दिया। अब इधर देखिए x square minus minus plus three x plus दो, तो x square plus three x plus दो ऐसे द्विघात बहुपद है जिसके शून्य का गुणनफल और योगफल क्रमशः दो और माइनस तीन होंगे। अब देखेंगे कहां पे दिया है, तो option B is the right answer of question number five. ये उम्मीद कर रहा हूं सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, बारीकी से क्लास को बार बार देखिए। अगर मैथ में अच्छा स्कोर करना चाहते हो तो डेली सोने वक्त इस प्लेलिस्ट में जाइए और डेली एक क्लास को बार बार सिर्फ देखना है कि कैसे प्रश्न है, कैसे मैं सॉल्व कर रहा हूं। कितना भी आप मैथ में कमजोर होंगे आपका आसानी से पचास में पचास ऑब्जेक्टिव सही हो जाएगा। एग्जाम में सिर्फ आप देखे रहेंगे ना तो सेम टू सेम यही प्रश्न आने जा रहा है। काफी टाइप का प्रश्न मैं आपको कराऊंगा। अब छठा नंबर बउआ टाइप प्रश्न, एक घात वाला बहुपद क्या कहलाता है? और polynomial of degree one is called linear polynomial. जिस घात एक घात वाला बहुपद एक घातीय बहुपद अर्थात कि रैखिक बहुपद कहलाता है और इसका शून्यक एक होता है। दो घात वाला बहुपद दो घात बहुपद कहलाता है, इसके शून्य की संख्या पूछेगा दो। तीन घात वाले बहुपद त्रिघात बहुपद कहलाते हैं, इसका शून्य की संख्या तीन। तो सभी मैंने बता दिया, फिलहाल ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। काफी शानदार, सही विद्यार्थी आंसर देंगे, ऑप्शन सी आपका भी आना चाहिए। अब अगला प्रश्न देखिए, करा मैं इसीलिए बोल रहा हूं कि इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा, क्योंकि हर टाइप के प्रश्न और एग्जाम में भी ऐसे ही इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में प्रश्न पूछे जाएंगे। कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से त्रिघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप, the most general form of the cubic polynomial in the following is. तो त्रिघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप क्या होता है? A x cube plus b x square plus c x plus d, जहां ए बराबर नहीं है जीरो, क्योंकि ए जैसे ही जीरो होगा इसको पूरा टर्म जीरो कर देगा और ये पूरा टर्म जैसे ही जीरो होगा ये क्या बच जाएगा? द्विघात बहुपद। तो त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप यही होता है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। द्विघात बहुपद का व्यापक रूप यही होता है, जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑप्शन ए लिखा है, इसमें पीछे बता भी रहा था कि एक a x square plus b x plus c. कितना घात वाला बहुपद है? चार घात वाला बहुपद है। आगे बढ़े, यहाँ पे क्लियर कोई डाउट नहीं, आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न करे आपसे कि इसके उभयनिष्ठ मूल है। काफी शानदार प्रश्न पूछा गया है। उभयनिष्ठ मूल मतलब कॉमन रूट दोनों में क्या है। तो एक ही तरीका है कि दो बहुपद है, दो द्विघात समीकरण है, दोनों का हम लोग मूल निकालेंगे और देखेंगे दोनों में क्या है, कौन ऐसा मूल है जो इसका भी है और इसका भी है। तो चलिए जल्दी से निकाल लेते हैं, आप लोग भी उत्तर निकालकर कमेंट करेंगे कि क्या आ रहा है इसका मूल। तो सबसे पहले इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे तीन है, ठीक है, तो तीन को इस रूप में तोड़ना है कि दो आ जाए। तो ऐसे देखिए हम लोग लिख सकते हैं ना, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे कि x square plus x minus three x घटाएंगे तो अपना माइनस दो एक्स और गुना करेंगे तो माइनस तीन और माइनस तीन बराबर जीरो। एक्स कॉमन लेंगे सर, एक्स प्लस वन बचेगा, माइनस तीन कॉमन लेंगे, x minus minus plus one बचेगा बराबर जीरो। एक बाहर वाला एक भीतर वाला लेते हैं, कोई भी आगे पीछे आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। एक्स माइनस तीन इधर है, जीरो के इस साइड जाएगा तो प्लस तीन और प्लस वन जाएगा तो माइनस वन। इसका दो शून्यक हमने निकाल दिया, एक अपना आ गया तीन और एक माइनस वन। अब दूसरे गुणनखंड को हम लोग सॉल्व करते हैं, क्या आता है देखते हैं। तो यहां पे देखिए पंद्रह को तोड़ेंगे ऐसे तो पांच तिहाई पंद्रह और गुना जोड़ देंगे तो पांच तीन कितना हो जाएगा, आठ भी हो जाएगा। क्लियर आप समझ रहे हैं। ऐसे प्रश्न में पीछे भी एक सॉल्व करके दिखाया, जल्दी से पेन कॉपी लेकर सॉल्व कीजिए, मैथ है तभी आपको समझ में आएगा। तो ऐसे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस पांच एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो। एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस पांच कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस थ्री हो जाएगा।
x माइनस पाँच और x माइनस थ्री। ध्यान से देखेंगे, मैं बोलता हूं डेली सोने वक्त आपका मैथ कितना भी कमजोर हो, इस प्लेलिस्ट में जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, पंद्रह वीडियो क्लास में दे दूंगा एग्जाम से पहले, बस यही क्लास आपको बार बार देख कर जाना, इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आने जा रहा है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि अगर बराबर जीरो करेंगे तो इधर प्लस है तो यहाँ पे माइनस है तो प्लस, और ये भी माइनस है तो प्लस। अब देखिए दोनों में कॉमन रूट क्या है, तो इसका आ गया तीन माइनस एक और इसका रूट हमने कितना निकाल दिया पांच तीन। दोनों में क्या कॉमन है, कहेगा सर अब तो बउआ टाइप प्रश्न हो गया, तीन दोनों में है, इसीलिए option B is the right answer of question number eight. काफी शानदार सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, बारीकी से सीखेंगे समझेंगे, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। वीडियो क्लास के रूप में मैं प्रोवाइड कर रहा हूं ताकि आप यहां पे सीधे सीधे आपके दिमाग में प्रश्न आए और उत्तर आए, बस और कुछ नहीं। नौ नंबर प्रश्न बउआ टाइप प्रश्न करा है, बहुपद इतना के शून्यक। सर आपसे प्रश्न पूछ रहा है कि दस एक्स माइनस पच्चीस का शून्यक मतलब कौन सा मान है एक्स का जो इसमें रखेंगे तो इसका मान जीरो कर देगा। तो एक्स बराबर माइनस पच्चीस है तो प्लस पच्चीस इधर गुना में है तो भाग में कटा देंगे पांच से, यहाँ पे देखिए पचास पच्चीस, पांच दूनी दस, पांच बट्टा में दो। बउआ भी जानता है कि ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। आप तो टेंथ के तूफानी लाल छात्र हैं, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा नौ नंबर प्रश्न का। काफी शानदार, सही विद्यार्थी आंसर देते चलेंगे, अंत तक देख लीजिए। पिछले क्लास में मैंने आपका रियल नंबर का खेल खत्म कर दिया, ये वीडियो क्लास जो विद्यार्थी देख लेंगे उनको कोई भी अब आपको अलग से बुक और कुछ भी ऑब्जेक्टिव बनाने की आवश्यकता नहीं है Polynomial में। आगे बढ़ते हैं दस नंबर प्रश्न कह रहा है बहुपद इतना का घात, तो जो एक्स चर में बहुपद है इसका मैक्सिमम घात जो होगा वही इस बहुपद का घात होगा। द्विघात बहुपद है सर तो घात दो, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर समझ रहे हैं, the degree of the polynomial, तो जिस चर में बहुपद है उसका जो, जिस चर में बहुपद दिया रहे उसका जो मैक्सिमम पावर होता है वही उस बहुपद का घात है। तो यहाँ पे देख लीजिए एक्स का मैक्सिमम पावर क्या था, दो था, तो ऑप्शन बी द्विघात बहुपद हो जाएगा। काफी शानदार, आगे बढ़े ग्यारह नंबर प्रश्न करे द्विघात बहुपद इतना के शून्यक। मैं बोला कि हर एक टाइप का इतना प्रश्न मैं करा दे रहा हूं कि इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। जल्दी से आपको मैं तूफानी लाल बना चुका हूं, अब शून्यक निकालना सीख चुके हैं, इसका शून्यक निकालकर बता देंगे क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर। कहिएगा सर बारह को तोड़ेंगे, बिल्कुल तोड़िए, दो से हो जाएगा छह, दो से तीन, इस रूप में लिखिए कि यहां पे चार आ जाए तो तीन दूनी छह, छह में से दो जाएगा चार। देखिए कितना आसान हो गया। ऐसे हम लोग लिख सकते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न में एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस छह एक्स, क्योंकि प्लस वाला संख्या ज्यादा है, माइनस बारह, एक्स यहां पे कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस दो प्लस छह कॉमन ले ले सर तो एक्स माइनस दो हो जाएगा। एक बाहर वाला एक भीतर वाला लिखते हैं तो एक्स प्लस छह बराबर जीरो, शून्य निकाल रहे हैं, इस साइड भेजेंगे तो माइनस दो है तो प्लस दो, छह है तो माइनस छह, दो माइनस छह, ऑप्शन सी Is the right answer. Option C सही उत्तर हो गया आपके 11 नंबर प्रश्न का। उम्मीद कर रहा हूं शून्यक निकालना आप सीख चुके हैं, ऐसा कोई भी प्रश्न आएगा मुझे बताना नहीं पड़ेगा, आप सीधे सीधे आंसर निकाल देंगे। चलिए अब हम लोग देखिए कितना शानदार प्रश्न आपको मिल गया। देखिए ये है एग्जाम में सीधे सीधे पूछा जाएगा ये प्रश्न। करे आपसे कि अल्फा बीटा इसके रूट है इस इक्वेशन के, तो alpha square plus beta square पांच, तो value of p, value of p, p का मान क्या होगा। अब दो तरीका है फिर कि इसका अल्फा बीटा मूल निकालेंगे, यहाँ पे मान पुट करेंगे। लेकिन सर यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि alpha square plus beta square कहां से आया है, तो अगर हम मूल का गुणनफल निकाले, ठीक है, अगर हम मूल का योगफल निकाले, सॉरी अल्फा प्लस बीटा निकालेंगे तो कितना होगा, कहेगा सर माइनस बी बटा ए होगा, बिल्कुल सही। माइनस बी मतलब माइनस और बी जो एक्स का गुणांक है कितना है, देखिए यहाँ पे थ्री पी है, ए कितना है तो ए एक्स स्क्वायर का गुणांक है एक है, अर्थात कि अल्फा प्लस बीटा कितना आ गया माइनस थ्री पी। अब हम लिख देंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड, हमने क्या निकाल दिया अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस थ्री पी। यहां तक कोई डाउट नहीं, क्योंकि यहां पे देखना है बी क्या है जो एक्स का गुणांक है, ए जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है। अब स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों साइड स्क्वायर करते हैं। इधर मैं लिखकर आपको क्लियर समझा रहा हूं क्योंकि एग्जाम के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यही है। अब दोनों साइड स्क्वायर करेंगे हम लोग, तो इधर हो जाएगा कि A square plus B square plus two A B, हो गया क्लियर, आप समझ रहे हैं। और यहां पे देखिए क्या हो जाएगा आपका, इसका स्क्वायर करेंगे तो नौ पी स्क्वायर। अब देखिए alpha square plus beta square, तो alpha square plus beta square कितना है सर, पांच है, प्रश्न में दिया है, सीधे सीधे मान रखेंगे दो अल्फा इंटू बीटा, तो मैं मान निकाल कर आप जल्दी से बताइए अल्फा इंटू बीटा, कोई कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना है। आप जानते हैं शून्य का गुणनफल पूछा जा रहा है, तो शून्य का गुणनफल कितना होता है सी बटा ए। सी मतलब सर जो अकेला है कितना है टू पी स्क्वायर, ए मतलब जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है कुछ नहीं है अर्थात कि टू पी स्क्वायर। तो अल्फा इंटू बीटा हमने कितना निकाल दिया टू पी स्क्वायर, तो दो इंटू टू पी स्क्वायर बराबर नौ पी स्क्वायर। देखिए कितना शानदार प्रश्न है, पांच और यहाँ पे टू पी स्क्वायर में दो से गुना करेंगे सर चार पी स्क्वायर बराबर नौ पी स्क्वायर, या पांच बराबर नौ पी स्क्वायर प्लस है तो माइनस फोर पी स्क्वायर, या फाइव पी स्क्वायर बराबर फाइव, या पी स्क्वायर बराबर फाइव बटा फाइव, या पी बराबर सर अंडर रूट एक बराबर प्लस माइनस एक। कहाँ पे है गुरुजी, option C is the right answer of question number twelve. ये कितना शानदार प्रश्न था, यही है एग्जाम के लेवल का प्रश्न। फिर से मैं समझा दे रहा हूं, ये अपना द्विघात बहुपद है, alpha square plus beta square दिया था, पी का मान पूछ रहा था, तो अल्फा प्लस बीटा निकाल लिए हमने माइनस बी बटा ए करके, तो माइनस थ्री पी आ गया। हमने स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों साइड हमने वर्ग कर दिया, तो alpha square plus beta square का मान दिया था, और अल्फा इंटू बीटा हम जानते हैं शून्य का गुणनफल होता है, और शून्य का गुणनफल का फार्मूला सी बटा ए हमने मान बैठा दिया। ये प्रश्न दो तीन बार जरूर देख लीजिएगा, इसलिए मैं बोल रहा हूं जिनको मैथ से डर लगता है ना, डेली सोने वक्त एक एक क्लास देखकर सो जाइए, देखिए आपके माइंड में मैथ घूमने लगेगा और एक भी ऑब्जेक्टिव आपका गलत नहीं होगा। यही तो हमारा टारगेट है, इसलिए मैं वीडियो क्लास के रूप में आपको हर एक क्लास प्रोवाइड करा रहा हूं। नहीं तो ये सभी प्रश्न मैं आपको A R career point YouTube channel पे करा चुका हूं, इसका थ्योरी भी, उसके साथ साथ ये सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे उद्देश्य है कि आपको सीधे प्रश्न और उत्तर दिखाई दे और कुछ नहीं, ताकि आपके माइंड में सभी प्रश्न सेट होते जाए। अब देखिए अगला प्रश्न करा है द्विघात बहुपद इतना के मूल, बारीकी से बनाएंगे आंसर निकल जाएगा, जल्दी से बता देंगे क्या आंसर होगा। इसका मूल पूछा जा रहा है। चलिए मूल मतलब x का मान मूल होता है, तो यहाँ पे x का वैल्यू पूछ रहा है, तो यहाँ पे देखिए a square p square x square बराबर माइनस है तो इधर प्लस में क्यू स्क्वायर, या एक्स स्क्वायर बराबर ए क्यू स्क्वायर और इधर गुना में है तो भागा में आ गया a square plus p square, या x बराबर अंडर रूट क्यू स्क्वायर बटा में ए स्क्वायर पी स्क्वायर, और रूट यहां से निकालेंगे तो ये सभी स्क्वायर हट जाएगा, क्या बचेगा क्यू बटा में ए पी, और रूट से कोई भी संख्या बाहर निकलता है तो प्लस माइनस में होता है, कहीं पे दिया है, बिल्कुल दिया है, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा तेरह नंबर प्रश्न का। चलिए उत्तर देते चलेंगे, बारीकी से प्रश्न को सीखेंगे समझेंगे। यहाँ पे ध्यान से मैं स्टेप बाय स्टेप तोड़कर सॉल्व कर रहा हूं, आप भी साथ में बनाकर जब भी क्लास को देखेंगे, कोई वीडियो क्लास है कभी भी आप क्लास को देख सकते हैं, उत्तर जरूर कमेंट कीजिएगा। चौदह नंबर प्रश्न कह रहा है द्विघात समीकरण इतना के मूल का योग तथा मूल के गुणनफल का अनुपात। सर ऑब्जेक्टिव प्रश्न है तो सीधे सीधे फार्मूला का यूज करेंगे। मूल का योग मतलब अल्फा प्लस बीटा और मूल का गुणनफल मतलब अल्फा इंटू बीटा, इसी का अनुपात पूछा जा रहा है। Alpha plus beta minus B बटा A, alpha into beta C बटा ए, अनुपात है तो ए से ए कैंसिल, घुमा फिरा कर आपसे माइनस बी अनुपात सी पूछ रहा है। अब ध्यान से देखिए, माइनस तो माइनस है, बी तो जो एक्स का गुणांक है कितना है, कहिएगा सर माइनस पंद्रह है, और सी तो जो कांस्टेंट है कितना है पचास है, तो यही तो मान पूछा है। यहाँ पे हो जाएगा माइनस माइनस प्लस और यहाँ पे भी आपका पचास, पांच से कटा देंगे तीन अनुपात दस। कहाँ पे दिया है, ऑप्शन ए पे ही सही उत्तर मिल गया, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा चौदह नंबर प्रश्न का। चलिए काफी शानदार, उम्मीद कर रहा हूं आप प्रश्न को बारीकी से सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। इसी तरह पंद्रह वीडियो क्लास के माध्यम से हम लोग सभी प्रश्न की चर्चा कर लेंगे और एक भी प्रश्न इससे बाहर नहीं आने जा रहा है। आगे बढ़े, अगला प्रश्न कर रहा है कि द्विघात समीकरण के मूल इतना हो तो द्विघात समीकरण होगा। अब ऐसा प्रश्न मैं आपको कितना सिखा दिया, जल्दी से बता देंगे। कहेगा सर अब फार्मूला तो मुझे याद हो गया है कि x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, जहां अल्फा बीटा दिए गए द्विघात समीकरण के मूल है। अब मान बैठाएंगे, एक्स स्क्वायर अल्फा बीटा दिया, देखिए मूल दिया है तो सीधे सीधे माइनस पांच माइनस वन इंटू एक्स और प्लस में आपका माइनस पांच इंटू माइनस वन। अब देखिए एक्स स्क्वायर और यहाँ पे देखेंगे तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा आपका माइनस छह और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस छह एक्स माइनस माइनस प्लस पांच ये होगा द्विघात समीकरण जिसके मूल माइनस पांच माइनस वन होंगे। कहाँ पे दिया गया है सर, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। देखिए अब ऐसा प्रश्न एग्जाम में आएगा आपको धुआं धुआं उड़ा देना है, एक एक भी प्रश्न ऐसा आपको गलत नहीं करना है, खोज खोज कर आपको यही प्रश्न सबसे पहले बना देना है। कह रहा है आपसे, देखिए काफी शानदार हर एक टाइप का प्रश्न में बोला कि कोई भी ऐसा प्रश्न नहीं होगा मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में जो हम लोग के क्लास से बाहर रहेगा। प्रश्न देखिए कितना शानदार है, कह रहा है इसको इससे हम लोग भाग देंगे तो भागफल का घात क्या होगा। ठीक है, अब भागफल का घात तो अपने को तो भाग देना नहीं है क्योंकि ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो हम जानते हैं किससे हमको भाग देना है, एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस वन से। किसमें भाग देना है तो three x square plus x square three x cube plus x square plus दो एक्स प्लस पांच। तो आप पहले से पहला में भाग देंगे थ्री एक्स क्यू बटा में एक्स स्क्वायर से, तभी तो यहाँ पे भागफल आएगा और यही मैक्सिमम घात होगा। तो यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा आपका भागफल, कितना आएगा थ्री एक्स आएगा। ठीक है, क्योंकि दो में से तीन घटेगा, पावर जब बेस समान हो तो पावर घट जाता है, तो एक्स का पावर कितना है एक है, कितना हो जाएगा ऑप्शन ए। समझ रहे हैं ना, भागफल का घात पूछा जा रहा है तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। भाग भी आप दे सकते हैं तब भी एक ही आएगा क्योंकि इसी इसी से मतलब है, सबसे पहले भाग में इसी इसी से भाग देते हैं और इसके बाद तो जो भी भागफल आएगा इससे कम घात वाला ही होगा। तो यहाँ पे हमने सीधे सीधे यहां से घटा दिया, दो में से तीन जाएगा एक, हम कह देंगे सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखिए कितना बारीकी से ऑब्जेक्टिव प्रश्न यही है कि आपको मेथड समझें तो सीधे सीधे पूरा मेथड का यूज नहीं करना, ट्रिक से आपको बना देना, ऐसे पूरा मेथड है, ट्रिक वगैरह कुछ नहीं है। ऐसे आप जितना ही ज्यादा प्रश्न का अभ्यास कर लेंगे आपसे एग्जाम में किसी भी प्रश्न का उत्तर गलत नहीं होगा। अब सत्रह नंबर प्रश्न देखिए, कहिएगा सर बउआ टाइप प्रश्न है, बिल्कुल। कह रहा है कि यदि बहुपद जी एक्स इतना है तो जी माइनस वन, कह रहे जी माइनस वन मतलब सर एक्स के जगह पर माइनस वन कर दिया, तो जहां जहां इधर एक्स है वहां भी माइनस वन करेंगे तो थ्री माइनस वन का whole square minus seven minus one plus दो। अब गुना भाग करके बताएंगे कितना उत्तर आ रहा है, तो थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर करेंगे तो प्लस वन, थ्री में वन से गुना करेंगे वन और प्लस सात प्लस दो, तीन सात तीन दस दो बारह। देखिए कितना आसान प्रश्न था, option B is the right answer of question number seventeen. ये काफी शानदार, उम्मीद कर रहा हूं आप सीख रहे हैं, ध्यान से बारीकी से समझ रहे हैं। ये तो कितना आसान प्रश्न था, ऐसा प्रश्न कुछ भी अब पूछेगा एग्जाम में सीधे मान बैठा कर गुना भाग कर देना है। अब जल्दी से बता देंगे जो भी विद्यार्थी समझ रहे हैं कि बहुपद इतना के शून्य क्या होंगे, तो नहीं समझ रहे हैं तो यहाँ पे ध्यान से समझ लीजिएगा। शून्य का मतलब जीरोज का मान बताइए, तो एक्स स्क्वायर बराबर माइनस प्लस है तो यहाँ पे माइनस सोलह है तो प्लस सोलह, एक्स बराबर अंडर रूट सोलह बराबर सर प्लस माइनस चार, अर्थात कि एक प्लस चार एक माइनस चार। बउआ टाइप प्रश्न, ऑप्शन ए।
सही उत्तर हो जाएगा 18 नंबर प्रश्न का। चलिए काफी शानदार, उम्मीद करना हूं इस प्रश्न को भी आपने सीख लिया। वैसे प्रश्न एग्जाम में आएंगे, आप गलत नहीं करेंगे। अब देखिए 19 नंबर प्रश्न, सेट पैटर्न पे प्रश्न आएगा, ऐसे ही सेम प्रश्न यहां से टकरा जाएंगे मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में। ध्यान से अंत तक देखिए, समझिए और आंसर दीजिए। करा यदि बहुपद px बराबर इतना के शून्यक अल्फा बीटा है तो four into alpha plus beta, देखिए मान क्या पूछ रहा है, यहां पे देखेंगे फोर अल्फा प्लस बीटा का मतलब कहिएगा सर शून्यक यही है, अल्फा बीटा इसको जोड़ा है, मतलब शून्यक का योगफल कितना होता है गुरुजी, माइनस बी बटा ए। चार माइनस बी तो जो x का गुणांक है सर माइनस थ्री, ये जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है वन, ठीक है। फोर माइनस माइनस प्लस तीन से भाग करेंगे तो एक भागफल तीन ही आपका आएगा, चार तिहाई बारह, माइनस प्लस का ध्यान रखेंगे तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस नंबर प्रश्न का। क्लियर आप समझ रहे हैं, एग्जाम में आपको तूफानी लाल की तरह तूफान मचा कर आना है, ऐसे प्रश्न का उत्तर गलत नहीं करना है। अब देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है आपसे कि सीधे सीधे दो फार्मूला पे देखिए कितना प्रश्न है कि alpha plus beta minus B बटा ए, अल्फा इंटू बीटा सी बटा ए। कह रहा है इसके शून्य का गुणनफल आठ है, मतलब सर अल्फा इंटू बीटा आठ है, ठीक है। अल्फा इंटू बीटा का मतलब शून्य का गुणनफल मतलब सी बटा ए। काफी शानदार, आप समझदार हो चुके हैं। सी बटा ए आठ है, सी मतलब तो जो कांस्टेंट है अकेला है सर दो ए, ए मतलब जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है कुछ नहीं है एक है बराबर आठ, या ए बराबर आठ गुना में है तो इधर भाग में चार ए कितना है सर चार है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। देखिए कितना आसानी से आप आंसर निकाल पाएंगे, बस बार बार सभी क्लास को आपको देखते रहना है ताकि आपके माइंड में सेट हो जाए कि ऐसा प्रश्न आ रहा है, ऐसे हम लोग इसको सॉल्व कर देंगे, आंसर निकल जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न कह रहा है आपसे कि px का एक शून्य माइनस एक हो तो px का गुणनखंड, देखिए एक शून्य एक माइनस एक होगा तो प्लस में आएगा ना, x प्लस वन बराबर जीरो, तभी तो x बराबर माइनस वन होगा। देखिए शून्य का गुणनखंड हो गया, यहाँ पे देख रहे हैं, तभी तो माइनस एक आ रहा है, होगा इसका x प्लस वन। जब भी यहाँ पे माइनस वन देगा तो शून्य का गुणनखंड कितना था, वन था, तभी तो जीरो को उधर जाकर माइनस वन हुआ था। और जब यहाँ पे आपका प्लस वन देगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस वन, तभी तो उधर जाकर प्लस होगा, प्लस वन होगा तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। काफी आसान प्रश्न है। आगे बढ़ जाते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर कह रहा है किसी द्विघात बहुपद के शून्य का योग इतना और शून्य का गुणनफल दो। अब ये प्रश्न मैं नहीं बताने जा रहा हूं, आप जल्दी से उत्तर कमेंट करेंगे, जल्दी से बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। कहिएगा सर हम ऐसे फार्मूला भी याद कर चुके हैं द्विघात बहुपद निकालने का कि इस तरह हम लोग फार्मूला लिखेंगे, जल्दी से बता देंगे सही विद्यार्थी क्या उत्तर आ रहा है। कभी भी क्लास को देखे उत्तर जरूर दीजिएगा, इस कमेंट में लिखिएगा 22 और ए बी सी डी जो आपको सही लग रहा है उत्तर आपको कमेंट कर देना है। मैं नहीं बता रहा हूं क्योंकि मैं यहाँ पे देखिए मैं बना रहा हूं, आप क्लियर समझिए। मैं यहाँ पे प्रश्न कई बार आप पीछे सिखा चुका हूं। मेरा आ गया ऑप्शन ए, आपका आया कि नहीं जल्दी से नीचे बता देंगे ताकि हम लोग आगे बढ़ जाएं। आगे बढ़े, अगला प्रश्न कह रहे आपसे कि देखिए ये अब प्रश्न थोड़ा सा चेंज हुआ है लेकिन आसान टाइप प्रश्न है, आपको घबराना नहीं है। यहाँ पे कह रहे अल्फा बीटा गामा त्रिघात बहुपद इतना के शून्यक है तो अल्फा बीटा इंटू गामा क्या होगा? तो अल्फा बीटा इंटू गामा सीधे सीधे फार्मूला है त्रिघात बहुपद में शून्य का गुणनफल। यही प्रश्न पूछा जा रहा है तो कितना होता है माइनस डी बटा ए। तीन फार्मूला इसमें होगा, एक alpha beta into gamma minus D बटा ए। तीनों में बता दे रहा हूं ताकि आगे कोई भी फार्मूला है तो वहां पे हम लोग को रुकना नहीं पड़े, आप जल्दी से सॉल्व कर देंगे। Alpha beta plus gamma minus B बटा ए। फिर आपका एक होता है alpha beta into beta gamma मन सभी शून्य का गुणा का योगफल तो सी बटा ए। तीन फार्मूला है त्रिघात बहुपद में, तो option C is the right answer. चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है 24 नंबर। देखिए कर इसका घात क्या है। अब देखिए पूरा इसका घात पूछा जा रहा है तो इसको गुना करना है, इसको गुना करेंगे तभी घात निकलेगा। तो चलिए एक मैक्सिमम पावर जो भागफल वाला मैं बता रहा था कि मैक्सिमम पावर से भाग देकर हम लोग घात बता सकते हैं, उसी तरह मैक्सिमम पावर का गुना करेंगे तो मैक्सिमम पावर कितना है वाई का पावर दो, इधर मैक्सिमम पावर कितना है y का पावर पांच, y y base समान है, पावर जुट जाएंगे, y का पावर कितना हो जाएगा सात, तो मैक्सिमम घात कितना होगा सात होगा। देखिए बिना किसी कंफ्यूजन के ऑप्शन बी सही उत्तर कमेंट कर देना है चौबीस नंबर प्रश्न का। चलिए काफी शानदार, उम्मीद कर रहा हूं आप प्रश्न को सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा आपके चौबीस नंबर प्रश्न का। देख लीजिए बस आपको को क्या करना है कि मैक्सिमम पावर से गुना करना है, ठीक है, बस मैक्सिमम पावर से, ये बात आपको याद रखना है कि बस मैक्सिमम पावर से गुना करेंगे हमारा घात आ जाएगा। रैखिक समीकरण में चर की घात की संख्या, रैखिक समीकरण लीनियर इक्वेशन सर घात कितना होगा ए होगा, पीछे भी मैं बता रहा था, दो घात में दो होगा, तीन घात में तीन होगा, चार घात में चार होगा, तो पच्चीस का हो जाएगा ऑप्शन ए। रैखिक बहुपद के शून्य की संख्या, देखिए अभी मैं पीछे बता दिया मैं क्यों सब टाइप का प्रश्न ले रहा हूं, ताकि मैं इसीलिए तो दावा के साथ कर रहा हूं कि इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। ऑप्शन बी रैखिक बहुपद के शून्य के एक, द्विघात बहुपद के दो, त्रिघात बहुपद के तीन, फिलहाल ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, इसके शून्यक हैं, अब बताएंगे इसके शून्यक कौन से हैं, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो एक तो तरीका है कि ये सभी मान रखकर यहाँ पे चेक करेंगे, मान जो जीरो करेगा वो शून्यक हो जाएगा। दूसरा तरीका इसका शून्यक सीधे सीधे निकालते हैं, तो पांच और दो दस को यहाँ पे पांच में दो से गुना करेंगे, समझ रहे हैं ना, दो से पांच में दस, दस को तोड़ेंगे दो इंटू पांच। अब इसको आसानी से हम लोग ऐसे लिख सकते हैं दो एक्स स्क्वायर और आपका प्लस दो एक्स और माइनस पांच एक्स, तभी तो घटेगा तो माइनस तीन आएगा, माइनस पांच।
दो एक्स कॉमन लेंगे सर, एक्स प्लस वन हो जाएगा, माइनस पांच कॉमन लेंगे एक्स प्लस वन हो जाएगा, एक बाहर वाला एक भीतर वाला यहाँ से लिख ले रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बराबर जीरो के इधर भेजेंगे तो x बराबर पांच बटा दो और ये प्लस वन है तो माइनस वन, कौन आंसर दिया है, माइनस वन दिया है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। शून्यक निकालना मैं आपको सिखा चुका हूं, करता हूं अब ऐसे प्रश्न का उत्तर आप गलत नहीं करेंगे, आंसर देते रहेंगे अंत तक। देख लीजिए एक क्लास में जैसे हम लोगों ने रियल नंबर का खेल खत्म किया था, वैसे आज द्विघात बहुपद का खेल खत्म करेंगे। आगे आप लोग का डिमांड आएगा तो इसी तरह पंद्रह वीडियोज क्लास आएंगे, आप आसानी से मैथ में पचास में पचास स्कोर करेंगे। अब देखिए उससे भी बउआ टाइप प्रश्न करे, पी एक्स बराबर Q X into G X है तो पी एक्स का घात छह है तो जी एक्स का घात दो हो तो पी एक्स बटा जी एक्स, तो पी एक्स का घात छह है, जी एक्स का घात दो है तो इसका पी एक्स बटा जी एक्स का घात कितना होगा, भागा में रहे बेस समान रहे तो पावर क्या होता है सर, घट जाता है, एक्स का पावर चार। चलिए ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। यहां मैं सीधे सीधे आपको ये सिखाने का प्रयास कर रहा हूं कि ऑब्जेक्टिव प्रश्न किस रूप में आएंगे, क्या आपका उत्तर होगा। ऐसे पूरा डिटेल में मैं दूसरा चैप्टर आपको पढ़ा चुका हूं। दूसरा हम लोग का जो चैनल है A R career point YouTube channel, उसमें पूरा थ्योरेटिकल क्लास चलता है सब्जेक्टिव प्रश्न का, तो वहां से देखकर आप सब्जेक्टिव में भी चाहते हैं पचास में पचास करना ताकि ऑब्जेक्टिव पंद्रह वीडियो क्लास और सब्जेक्टिव देखकर आप सौ में सौ लाना चाहते हैं तो उस चैनल पर भी जाकर आप क्लास कर सकते हैं। ये फिलहाल ऑप्शन ए हो गया, क्लियर आपको समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ेंगे, ध्यान से अंत तक बने रहिएगा, बारीकी से प्रत्येक प्रश्न को सॉल्व कीजिए, जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए, क्योंकि हम लोग का ये भी टारगेट है कि न कि आप पचास में पचास बनाएं, बल्कि एक घंटा साठ मिनट से कम में आपको ओएमआर सीट कलर कर देना है और बिल्कुल सही सही करें। इसके शून्य का योग सर द्विघात बहुपद है, शून्य का योग alpha plus beta minus B बट्टा ए, माइनस बी मतलब जो एक्स का गुणांक है माइनस ग्यारह, ए मतलब जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है छह, माइनस माइनस प्लस कर दिया ग्यारह बट्टा में छह, option C is the right answer of question number twenty nine. चलिए काफी शानदार, सभी विद्यार्थी समझ रहे हैं। अब ऐसे प्रश्न मैं जल्दी से बना दे रहा हूं क्योंकि ऐसा प्रश्न कितना हम लोग सीख चुके हैं, आपके अभ्यास के लिए सभी प्रश्न आ रहा है। अब इसमें आप समय लेंगे, कहेंगे नहीं सर अभी आपने पीछे बताया कि अल्फा प्लस बीटा सीधे देखेंगे मतलब शून्य का योगफल मतलब सर माइनस बी बटा ए, माइनस उसी तरह लिखेंगे फार्मूला का बी का मान देखेंगे तो माइनस तीन, ए का मान सर जी जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है वन माइनस माइनस प्लस तीन बटा एक, एक से भाग देंगे तीन। जल्दी से ऑप्शन ए ओएमआर सीट पे कलर करके एग्जाम में आएंगे, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा तीस नंबर प्रश्न का। चलिए काफी शानदार, अब ऐसे प्रश्न पे हम लोग नहीं रुकेंगे ज्यादा देर। अब देखिए ये क्या कह रहा है, ये आपसे कह रहा है कि इसके शून्यक होंगे। अब बाटा देखकर आपको घबराने की आवश्यकता नहीं, शून्यक होंगे तो हम सीधे सीधे इसमें छह से गुना कर देते हैं या छह एलसीएम जो आप समझे, छह से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा अपना छह एक्स स्क्वायर और ये अपना हो जाएगा कितना, छह से छह कैंसिल एक्स और ये हो जाएगा बारह बराबर जीरो। इसी का शून्यक आपसे पूछा जा रहा है तो बारह छक बहत्तर, बहत्तर को तोड़िए दो से छत्तीस, दो से अठारह, दो से नौ, तीन से तीन। अब इस रूप में लिखना है कि घटाने पे कितना है, एक आए, तो तीन तीन का नौ, दो दो चार दूनी आठ, नौ में से आठ घटाएंगे एक, काफी देखिए आसान हो गया।
छह एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स माइनस आठ एक्स माइनस बारह बराबर जीरो, नौ में से आठ जाएगा एक और नौ आठ बहत्तर, बिल्कुल सही। छह एक्स है तो तीन एक्स कॉमन ले लेंगे, बिल्कुल सही। तीन दूनी छह एक्स, तीन तिरका नौ, और इसमें से कितना कॉमन ले ले, कहिएगा सर चार लीजिए, माइनस चार, बिल्कुल सही। माइनस चार से माइनस कैंसिल, चार दूनी आठ और चार तिहाई में बारह, माइनस माइनस प्लस हो गया। अब यहाँ पे एक बाहर वाला एक भीतर वाला लेंगे, यहाँ पे देख लीजिए ध्यान से, दो एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, इस साइड भेजते हैं तो माइनस चार है तो प्लस चार, और यहाँ पे माइनस तीन है, प्लस तीन है तो माइनस तीन बट्टा में दो, चार बट्टा में दो और माइनस तीन बट्टा में दो। कहां पे दिया गया है तो सर ऑप्शन बी पे दिया गया है, तो यही सही उत्तर हो जाएगा इकतीस नंबर प्रश्न का। ये ऐसा प्रश्न उम्मीद कर रहा हूं मैं काफी सिखा चुका हूं, आप ध्यान से प्रश्न को बार बार देखिएगा कैसे सॉल्व हो रहा है, आसानी से आप उत्तर निकाल पाएंगे। जल्दी जल्दी उत्तर कमेंट करेंगे सभी विद्यार्थी। चलिए बात बत्तीस नंबर प्रश्न देखिए आ गया। ऐसे प्रश्न पीछे भी मैं सिखा रहा था कि x plus one P x का एक शून्यक है, मतलब सर x प्लस वन बराबर जीरो है, मतलब x बराबर प्लस वन है तो इधर आएगा तो माइनस वन। बउआ भी जानता है कि ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा बत्तीस नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़े, इसी तरह पूरा चैप्टर का क्लास आएगा, ध्यान से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, पूरा क्लास देख लेंगे। मैथ में ऑब्जेक्टिव में इसी तरह जैसे मैं बना रहा हूं वैसे ही एग्जाम में आप तूफान मचा कर आएंगे। कह रहा है द्विघात बहुपद के शून्यक इतना है तो द्विघात बहुपद, कहेगा सर अब ये प्रश्न तो किसी भी हाल में कुछ भी पूछ ले हम गलत नहीं करेंगे। देखिए ध्यान देना है, शून्यक दिया है, योगफल गुणनफल नहीं दिया है, तो शून्यक दिया है तो पहले तो फॉर्मूला लिखकर बनाएंगे, alpha plus beta into x plus alpha into beta x square. शून्यक का योगफल थोड़ा बहुत दिया है, शून्यक दिया है तो योगफल तो निकाल सकते हैं, जोड़ दीजिए, बिल्कुल जोड़ दिए, और यहाँ पे गुणनफल भी निकाल सकते हैं, इसको गुना कर दीजिए। ये बस यही थोड़ा सा आपको सावधानी बरतना है। एक्स स्क्वायर माइनस पांच में से तीन जाएगा दो एक्स और माइनस पंद्रह, कहां पे दिया गया है सर, सभी चीज माइनस में है तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो गया। चलिए उम्मीद कर रहा हूं समझ रहे हैं, बारीकी से सीख रहे हैं, काफी शानदार। अब ऐसे प्रश्न आप गलत नहीं करेंगे। कह रहे अल्फा प्लस बीटा, सीधे सीधे फार्मूला पूछा यहाँ पे, अल्फा प्लस बीटा शून्य का योगफल सर माइनस बी बट्टा A, option A is the right answer of question number thirty four. काफी शानदार ऑप्शन ए, देखते देखते आंसर कमेंट कीजिए, जल्दी जल्दी आंसर देंगे, ऐसे प्रश्न पे आपको समय नहीं लेना है। चलिए पैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है एक मूल एक बट्टा तीन है तो दूसरा मूल क्या होगा। दो तरीका है सर, इसको बारीकी से सीख लेंगे, सीक्रेट मैं आपको बता दे रहा हूं। दो तरीका है, एक तरीका है कि इसका मूल निकालिए, तीन तिरका नौ, नौ को तोड़िए और मूल निकालिए, और एक एक बटा तीन आएगा, एक दूसरा कोई मूल आएगा वो आपका उत्तर हो जाएगा। वैसे मैं आपको सिखा चुका हूं। दूसरा सीक्रेट तरीका सीखेंगे, एक जो हम लोग अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा पे बना रहे हैं ना, उस पर भी आसानी से आप इस प्रश्न को बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, मूल तो निकाल के आप सीधे सीधे आप समझ रहे हैं ना, जैसे शून्य मूल निकाल रहे हैं वैसे आप निकाल लीजिएगा। दूसरा तरीका कि मैं आपसे कहूं कि अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, कहिएगा सर सी बटा ए होता है। एक मूल एक बटा तीन अल्फा दिया है, बीटा निकालना है। सी मतलब सर जी तीन, ए मतलब जो एक्स का स्क्वायर का गुणांक है तीन, तीन तीन कट के एक, बीटा बराबर यहाँ पे देखिए यहाँ पे भाग में है तो इधर आकर गुना में होगा एक गुना तीन, अर्थात कि बीटा बराबर तीन और बीटा क्या है दूसरा मूल है। तो देखिए कितना आसानी से इसे आप बना दिए, देख रहे हैं ना कितना आसानी से अल्फा इंटू बीटा पर आप बना देंगे ऑप्शन डी। ऐसे भी आप इसका मूल निकालते तो एक तीन आता है, एक एक बटा तीन, तब भी आप तीन ही आंसर करते। पैंतीस का हो गया ऑप्शन डी, सही विद्यार्थी समझ रहे हैं, बारीकी से सीखिएगा। छत्तीस नंबर प्रश्न करे मूलों का गुणनफल, कहिएगा सर अब तो ये प्रश्न किसी भी हाल में हम लोग गलत नहीं करेंगे। सी बटा ए अभी पीछे हम लोग पढ़े हैं अल्फा इंटू बीटा, सी मतलब जो कांस्टेंट, ए मतलब जो वाई स्क्वायर का गुणांक है चार, एक बट्टा में चार, option A is the right answer. छत्तीस का हो गया ऑप्शन ए, कोई डाउट नहीं। आगे बढ़ जाएंगे सैंतीस नंबर प्रश्न। अब देखिए सीधे सीधे फार्मूला पे बेस्ट प्रश्न आ गया। त्रिघात बहुपद दिया है, अल्फा बीटा गामा इसके शून्यक है, तीन शून्यक है, तो अल्फा बीटा बे फार्मूला मैं आपको अभी लिखाया था पीछे, इसलिए मैं फार्मूला बता दिया ताकि ये प्रश्न आएगा आपको समय नहीं लेना है, जल्दी से सॉल्व कर देना है। चलिए तो इसका मान कितना होता है सी बटा ए। सी कौन सा होता है ये आपको समझने की आवश्यकता है। तो यहाँ पे देखिए ए एक्स यहाँ पे square minus B x minus C x ऐसे लिखा गया है, तब ये डी हुआ है। तो सी कौन सा है जो एक्स का गुणांक है तो माइनस तीन, ए कौन है जो एक्स क्यू का गुणांक है तो छह, मतलब सर माइनस एक बटा में दो, कहीं पे दिया रहेगा, बिल्कुल दिया है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। सभी यहाँ पे ऑब्जेक्टिव प्रश्न में फॉर्मूला का खेल है, ध्यान से फॉर्मूला जो भी लिखाया जा रहा है उसको याद करते चलेंगे। आगे बढ़े अड़तीस नंबर प्रश्न कह रहा है देखिए कि इसके शून्यक अल्फा बीटा है तो इसका मान, अब दो तरीका है इसको बनाने का, फिर एक तो इसका पूरा आप शून्यक निकालेंगे और दूसरा तरीका है कि थोड़ा सा इसको सॉल्व करके, थोड़ा सा इसको सॉल्व करके आसानी से आंसर निकाल देंगे। देखिए कैसे, इसको थोड़ा सा हम लोग सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस तीन, समझ रहे हैं ना, यहाँ पे गुना कर रहे हैं हम लोग, और माइनस पांच, ताकि द्विघात बहुपद के रूप में आ जाए, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस आठ। इसके बदली में ए आया, हमको इसी को इस तरह तोड़ मरोड़ के लिख दिया था आपको कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए, लेकिन आप भी कंफ्यूज नहीं होंगे क्योंकि आप Bseb E classes पे क्लास करके जा रहे हैं एग्जाम देने। यहाँ पे इस रूप में आ गया। अब इसको थोड़ा सा हम लोग सर तोड़ लेते हैं, तो इसको भी तोड़ेंगे तो यहाँ पे गुना करेंगे, अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा, अल्फा से वन में गुना करेंगे अल्फा, वन से बीटा में गुना करेंगे बीटा, वन से वन में गुना करेंगे वन। अब देखिए फार्मूला कुछ दिखाई दे रहा है, कहेगा जी sir alpha into beta C बटा A, alpha plus beta minus B बटा ए प्लस वन। देखिए इसी का मान पूछा जा रहा है। अब सी बटा ए हम लोग निकालेंगे तो सी तो जो कांस्टेंट है माइनस आठ बटा ए, एक्स स्क्वायर का गुणांक कुछ नहीं है एक है, माइनस बी बटा ए तो माइनस तीन, अब तो आप मान समझ चुके हैं ना जो एक्स का गुणांक है और एक कुछ नहीं है तो एक है। अब यहाँ पे देखिए माइनस आठ और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस तीन प्लस एक, माइनस आठ प्लस चार बराबर सर माइनस चार। देखिए कितना आसानी से बन गया, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए काफी शानदार, दो तीन बार क्लास को देखिएगा, इसीलिए मैं ये सभी प्रश्न पढ़ा चुका हूं A R career point YouTube channel पे लाइव क्लास में। लेकिन मैं वीडियो क्लास के रूप में मेरा टारगेट है कि आपके पास ऐसा कंटेंट प्रोवाइड कर दिया जाएगा, पंद्रह वीडियो क्लास का एक प्लेलिस्ट जो आप डेली सोने के वक्त अगर देखते हैं तो मैथ का इतना शानदार आपका तैयारी हो जाए कि सीधे सीधे एग्जाम में प्रश्न आए और ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप आसानी से पूरा का पूरा पचास में पचास अंक आपको सॉल्व करके आना है और बिल्कुल सही और कम समय में। ये कह रहा है यहाँ पे यदि बहुपद इतना के शून्य के एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो क्यू का मान। अब एक दूसरे के यहाँ पे बिल्कुल अपोजिट साइन वाला भी प्रश्न आ गया, इसलिए मैं बोल रहा हूं इससे बाहर क्या प्रश्न सेट करेगा। अब व्युत्क्रम मतलब इसके शून्य के एक अल्फा है तो एक बीटा नहीं है, एक एक बटा अल्फा है, ठीक है। व्युत्क्रम है एक बीटा है, इसका मतलब एक एक बटा में बीटा है, समझ रहे हैं, यही प्रश्न कह रहा है। अब क्यू का मान तो कैसे हम लोग निकालेंगे, तो कहिएगा सर शून्य का गुणनफल निकालिए, बिल्कुल सही, तभी तो क्यू आएगा। शून्य का गुणनफल मतलब सी बटा ए, तो अल्फा इंटू वन बटा अल्फा बराबर सी बटा ए। सी कितना है यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मैं सम, मैं यहाँ पे समझाने के लिए लिख रहा हूं, आप समझ रहे हैं ना कि ऐसे आप लिखते हैं, मैं फिर से लिख दे रहा हूं ताकि आपको क्लियर समझ में आए। अल्फा इंटू बीटा सी बटा ए, तो एक अल्फा है तो इसमें करें कि एक शून्य कितना है, दूसरा उसके व्युत्क्रम है, और सी तो सी जो कांस्टेंट है और ए जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है कुछ नहीं है मतलब एक है। अब अल्फा से अल्फा कैंसिल, वन बराबर माइनस क्यू या क्यू बराबर माइनस वन। मैं इधर उधर लिख रहा हूं क्योंकि मोबाइल के एक स्क्रीन पे ही मुझे लिखना होता है, आप फुल स्क्रीन मोड में करके देखेंगे, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा थर्टी नाइन नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़े चालीस नंबर प्रश्न। अब तो ये बउआ टाइप प्रश्न आ गया, मैं इसको छोड़ दूं, आप लोग बना लेंगे, जल्दी से बता देंगे कमेंट बॉक्स में। कभी भी आप क्लास को देखें कमेंट में लिखिएगा चालीस और क्या आप उत्तर कमेंट कर रहे हैं बता देंगे, जल्दी से बनाकर आप लोग बताइए, तब तक मैं आपको चेक कर दे रहा हूं क्या उत्तर आ रहा है, जल्दी से बताएंगे सही विद्यार्थी। कहिएगा सर ये फार्मूला लिखिए, बिल्कुल मैं लिख दिया। अब क्या लिखे तो एक्स स्क्वायर और अल्फा बीटा जो शून्यक दिया है और into x plus alpha into beta जो इसके शून्यक का गुणनफल है। एक्स स्क्वायर यहाँ पे माइनस चार एक्स और यहाँ पे प्लस माइनस माइनस छह दूनी बारह। देखिए तो आपका उत्तर इतना आया है, एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस बारह, कहीं पे दिया गया, बिल्कुल दिया रहेगा, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा चालीस नंबर प्रश्न का। आपका उत्तर आया है कि नहीं जल्दी से बता देंगे। इकतालीस नंबर प्रश्न, द्विघात बहुपद के शून्य की संख्या, थोड़ा भी समय नहीं लेना है, जल्दी से बताएंगे क्या होगा, कहिएगा सर दो होगा। अच्छा निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है, तो जब चर की घात ना हो पूर्ण बहुपद हो नहीं सकता, तो घात क्या होना चाहिए, पूर्ण संख्या, जिस चर में भी वो बहुपद हो। तो यहां पे देखिए इसका पावर पूर्ण संख्या है तो ये बहुपद है, पूछा है कौन नहीं है, यहां पे भी पूर्ण संख्या है तो ये भी बहुपद है, ये भी है, तो कौन नहीं है, यहीं पे ये बहुपद नहीं है क्योंकि यहाँ पे बाटा में ऊपर जाएगा तो एक्स का पावर माइनस वन होगा जो पूर्ण संख्या नहीं है। तो option C is the right answer of question number forty two. आगे बढ़ते हैं फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न। फिर अब वहीं आ गया प्रश्न की पी एक्स का घात सर सात है, जी एक्स का घात तीन है, तो यहां पे क्या होगा, कहिएगा सर चार होगा। सीधे सीधे घटा देंगे, सात में से तीन जाएगा चार। ऐसा प्रश्न मैं पीछे भी सिखाया था, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा 43 नंबर प्रश्न का। काफी शानदार। आगे बढ़े 44 नंबर प्रश्न कह रहा है कि एक शून्यक माइनस दो है तो कौन गुणनखंड है? कहेगा सर माइनस में, तो उसमें से बता रहे हैं इधर प्लस होगा, तभी तो यहाँ पे जीरो करेंगे तो माइनस दो होगा। जब भी यहाँ पे माइनस में दे तो एक्स के साथ प्लस में करेंगे, आपका वही उसका गुणनखंड होगा। जब यहाँ पे प्लस में देता तो यहाँ पे माइनस दो करते, ठीक है, क्लियर समझ गए। दो चार तीन कुछ भी देगा, यहाँ पे माइनस तो समझिएगा एक्स के साथ प्लस वाला आंसर होगा, यहाँ पे प्लस तो एक्स के साथ माइनस वाला आंसर करते, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा चौवालीस नंबर प्रश्न का। पैंतालीस नंबर प्रश्न कर रहा है अल्फा इंटू बीटा, कहेगा सर इसमें हम समय नहीं लेंगे, आपसे पहले उत्तर कमेंट करेंगे, जल्दी से उत्तर बता देंगे सही विद्यार्थी। सी बटा ए होता है, सी जो कांस्टेंट है एक बटा एक मतलब सर एक ही ना हुआ, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा पैंतालीस नंबर प्रश्न का। चलिए जल्दी जल्दी उत्तर देंगे, जल्दी जल्दी उत्तर देंगे। हर एक टाइप का प्रश्न मैं आपको करा दे रहा हूं ताकि एग्जाम में इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। पंद्रह क्लास प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर रखिए, एग्जाम तक जो जो क्लास आ रहा है देख लीजिए। मैथ में आसानी से आप पचास में पचास ऑब्जेक्टिव सही करके आएंगे, वो भी पचास मिनट में सॉल्व कर लेंगे। अब देखिए मूल का योगफल प्रश्न सभी रिपीट क्यों कराया जा रहा है ताकि आप समझे हैं कि नहीं। आपको उत्तर देना है, कहिएगा सर अल्फा प्लस बीटा लिखिए, बिल्कुल लिख दिए। अब आगे बताइए क्या होगा फॉर्मूला, कहिएगा सर जी माइनस बी बटा ए हो गया, माइनस तो फार्मूला का लिखेंगे, बी तो जो एक्स का गुणांक है माइनस छह, ये जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है। अब तो मैं प्रश्न इतना बार ये बता दिया कि सभी विद्यार्थी को याद हो जाएगा, इसलिए मैं बोला कि जितने भी विद्यार्थी मैथ में कमजोर है डेली सोने से पहले एक वीडियो क्लास इसमें से, इस प्लेलिस्ट में से जरूर देखकर सोइएगा, आपका मैथ में आसानी से सौ में सौ आएगा। ऑप्शन सी सही उत्तर हो गया, काफी शानदार। आगे बढ़े अड़तालीस नंबर प्रश्न। अब देखिए सीधे सीधे फार्मूला अभी मैंने लिखाया कि त्रिघात बहुपद के शून्य के गुणनफल और योग गुणनफल कर गुना करके और योग जोड़ेंगे तो क्या होता है, सी बटा ए होता है। अभी आपको याद होगा दो दो बार फार्मूला मैंने बता दिया, तो ऑप्शन बी कोई आपको अब इसमें वेट नहीं करना है, जल्दी से कमेंट करेंगे सही विद्यार्थी कि सैंतालीस का ऑप्शन बी सर सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़े अड़तालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि इसके एक शून्य थ्री है तो के का मान। अब दो तरीका है, एक तो इसका शून्यक पूरा आप निकालिए तब के का मान आएगा, और दूसरा तरीका जो मैं आपको बता दे रहा हूं कि ऐसे एक होता है कि आपका शून्य का गुणनफल, तो शून्य का गुणनफल मतलब क्या क्या होगा, अल्फा इंटू बीटा, मतलब सर सी बटा में ए। अल्फा कितना है तो एक शून्य तीन है और बीटा तो अपना बीटा है, ठीक है, तो उसी तरह रहने दे रहे हैं। और सी तो सी कितना है तो जो कांस्टेंट है देखिए के, और ए कितना है तो जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है अर्थात कि दो है, ठीक। या यहाँ पे अगर हम बीटा का मान निकाल लें तो के बटा में छह हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, गुना में है तो इधर आकर हो गया भाग में, तो तीन दूनी छह हो जाएगा के बटा में छह। दूसरा प्रश्न में कह रहा है कि अगर हम निकालें कि अल्फा प्लस बीटा मतलब माइनस बी बटा ए भी हम निकाल लें ताकि आसानी से हम सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि अपने को के का मान निकालना है। तो अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना हो गया माइनस बी बटा ए। अल्फा कितना है तीन है, बीटा कितना है सर, तो बीटा देखिए यहाँ पे हम लोग निकाले हैं, यहाँ पे आप चाहे तो यहीं से मान पुट कर सकते हैं, निकाले हैं के बटा छह, देख रहे हैं ना यहाँ पे, इसीलिए तो ये काम किए हम लोग, के बटा छह माइनस बी, तो माइनस जो एक्स का गुणांक है वो कितना है आपका एक है, और ए तो जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है दो हो गया। यहाँ पे छह का लघुत्तम हो जाएगा छह, छह तिरका अठारह प्लस के बराबर माइनस एक बटा दो, या यहाँ से दो से इसको कटा देंगे तीन, अर्थात कि अठारह प्लस के बराबर माइनस तीन, तिरछा तिरछी गुना करना है, समझ रहे हैं यहाँ पे तिरछा तिरछी गुना हो रहा है, या के बराबर माइनस तीन और प्लस अठारह है तो माइनस अठारह, माइनस अठारह माइनस तीन माइनस इक्कीस। देखिए कितना आसानी से फॉर्मूला दो ही है, alpha plus beta minus B बटा ए, अल्फा इंटू बीटा सी बटा ए, और इसी पे सारा प्रश्न बन जा रहा है। चालीस का क्या आ गया आपका ऑप्शन बी। ध्यान से दो तीन बार प्रश्न को सॉल्व कर लीजिएगा, इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। त्रिघात बहुपद में पूछ रहा है शून्य का गुणनफल, alpha into beta into gamma, त्रिघात बहुपद में क्या होता है सर, माइनस डी बटा ए, माइनस डी मतलब जो कांस्टेंट है सात है आपका तो सात ही रहेगा, और ए मतलब जो एक्स क्यू का गुणांक है चार माइनस सात बट्टा में चार, कहां पे दिया गया है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा उनचास नंबर प्रश्न का। सीधे सीधे फॉर्मूला का खेल है। समझिए मैं उनचास टाइप का प्रश्न आपको करा दिया, इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आने जा रहा है। इस तरह आज दूसरे चैप्टर का भी खेल हम लोगों ने खत्म किया। पंद्रह वीडियो क्लास आएगा, कोई भी क्लास छूटता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का जाकर आप देख सकते हैं। या दूसरा जो हम लोग का चैनल है A r carrier point, इसका टेलीग्राम का भी लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन हो जाइए। वहां पे आपको फ्री पीडीएफ नोट्स और उसके साथ साथ ये सभी क्लास कब आता है इसका सभी ऑफिशियल अपडेट वहां पे सेंड किया जाता है, तो वहां से भी आकर आप क्लास देख सकते हैं और फ्री में पीडीएफ नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, अपनी तैयारी कर सकते हैं। चलिए उम्मीद कर रहा हूं कि ये चैप्टर का वीडियो, इस चैप्टर का भी टेंशन आपका खत्म हुआ। दो से तीन बार एग्जाम तक इस वीडियो क्लास को देख लीजिएगा, पहले चैप्टर का क्लास भी पीछे हो चुका है। इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि तीसरा चैप्टर का जल्द ही क्लास आए, पंद्रह चैप्टर तक हम लोग खत्म करें, ताकि आप बार बार देखकर पंद्रह चैप्टर पर इतना कमांड करके जाएं कि एग्जाम में पचास में पचास आपका ऑब्जेक्टिव सही हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्लास को लाइक जरूर करेंगे और उसके साथ साथ कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि तीसरा चैप्टर का क्लास आप कब चाहते हैं। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।